Hello guys, welcome to this platform eLearnam. GATE life sciences के केमिस्ट्री पोर्शन को बहुत ही ज्यादा आसान और स्कोरिंग बनाने के लिए मैं आया हूं आपका केमिस्ट्री एजुकेटर Sounak Sinhababu. ये कुछ बातें हैं मेरे बारे में और मैं इन ए नटशेल आपको टू the point चीजें बताऊंगा और हम मिलके सीखेंगे केमिस्ट्री के इस सब्जेक्ट को और gate xl के प्रिपरेशन को हर स्टेप पे और भी ज्यादा स्ट्रांग बनाते चलेंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। Let's start. Hi, screen पे आपको कुछ कंपाउंड्स दिख रहे हैं, ध्यान से देखिए। अच्छा, ये कंपाउंड्स इनमें से कौन सा एरोमेटिक है, कौन सा एंटी एरोमेटिक है और कौन सा नॉन एरोमेटिक है, बता सकते हैं? अगर आप बता सकते हैं तो 2 मिनट पॉज कीजिए, अपने पास नोटबुक है वहां पे लिख लीजिए। और अगर आप नहीं बता सकते, शुरू करते हैं हम लोग समझना कि एरोमेटिसिटी होता क्या है। तो आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक बहुत एसेंशियल कॉन्सेप्ट जो कि है एरोमेटिसिटी। और ये वीडियो इस 3 वीडियो सीरीज का पार्ट 1 है, ठीक है। तो इस पे ही मत रुकिएगा, अगले वीडियोस को भी देखिएगा इसके सीरीज में, ठीक है, तब जाके आपको एरोमेटिसिटी का कॉन्सेप्ट क्लियरली समझ में आएगा। शुरू करते हैं। यहां पे हम एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक किसी भी कंपाउंड को कैसे बोलते हैं, ठीक है। हमें जज करना है कि कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक है। तो ये जज करने के लिए हमारे पास कुछ क्राइटेरिया होने चाहिए, राइट। किसी भी चीज को जज करने के लिए कोई क्राइटेरिया होना चाहिए। आप मान लीजिए कि आप एक चेकलिस्ट बनाते हो कि मेरे पास 3 या 4 क्राइटेरिया है, इस हिसाब से मैं बोलूंगा कि ये इंसान अच्छा है या खराब है, ऐसा हम करते हैं, ठीक है। तो हम जज करने के लिए कुछ क्राइटेरिया, कुछ पैरामीटर्स यूज करते हैं। तो बेसिकली यहां पे भी वही करना है, हमें जज ही करना है कि ये एक सेट ऑफ क्राइटेरिया होंगे, तो उस पे मेरे कंपाउंड्स खरे उतरते हैं या नहीं। अगर नहीं उतरते हैं तो फिर नॉन एरोमेटिक, अगर उतरते हैं तो एरोमेटिक। एक नया सेट ऑफ क्राइटेरिया बना के हम ये बता देंगे कि वो एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। तो इस तरीके से हम एरोमेटिसिटी को जल्दी से सीख जाएंगे, ठीक है। पहला वीडियो, इसमें हम क्राइटेरिया कवर करने वाले हैं कि किस क्राइटेरिया के बेसिस पे हम एरोमेटिक कंपाउंड्स को डिफाइन करते हैं। पहला क्राइटेरिया क्या है कि मेरा जो कंपाउंड है वो साइक्लिक होना चाहिए। साइक्लिक यानी there should be a ring, ठीक है। और रिंग का मतलब क्या है कि क्लोज स्ट्रक्चर होना चाहिए, ठीक है। एग्जांपल अगर देखते हैं कि आपके पास ये है, क्या ये रिंग है? इसमें रिंग बन रहा है? नहीं नहीं नहीं, ये तो क्लोज्ड है ही नहीं, पहले ही इसको काट दो, इसे हम कंसिडर ही नहीं करेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बताऊं कि मेरे पास एक अच्छा सा सुंदर सा कंपाउंड है जिसका नाम है साइक्लोहेक्सेन, क्या इसे हम कंसिडर करेंगे? अरे तो रिंग है, रिंग है यार इसमें, पर सिर्फ रिंग होने से ही नहीं होगा। नीचे देखिए, नीचे देखिए कि एक और क्राइटेरिया दिया हुआ है कि there should be presence of conjugated pi bonds. ये क्या चीज है? देखिए, मैं अगर बेसिक से आपको समझाऊं कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ठीक है, एक कार्बन के साथ दूसरा एटम भी हो सकता है, या फिर यहां तो मैं बस सिंपली कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है वो समझा रहा हूं कि डबल बॉन्ड में क्या होता है कि एक बॉन्ड हमेशा सिग्मा होता है, दूसरा बॉन्ड पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। अगर अच्छे से हम देखें ऑर्बिटल पिक्चर इसका, ठीक है, तो हम क्या कह सकते हैं कि जनरली ये जो है जब भी डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है ना, ये कार्बन जो है हमारा sp2 hybrid होता है, sp2 hybridised होता है। हाइब्रिडाइजेशन पे अभी जस्ट नेक्स्ट क्राइटेरिया हाइब्रिडाइजेशन है, तो घबराइएगा मत। बस अभी मैं ये बता देता हूं कि आपके पास S है, एक S में हमेशा एक ही डब्बा होता है, राइट, और P में क्या होता है, तीन डब्बे होते हैं, बेसिकली तीन ऑर्बिटल्स। S में एक ऑर्बिटल, P में तीन ऑर्बिटल्स होते हैं। तो S और P के अलग अलग कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं मिक्सिंग के। मैं बोल सकता हूं कि S सिर्फ एक P के साथ अगर मिक्सिंग किया तो उसे बोलेंगे sp hybridised. S अगर ये और ये दोनों के साथ किया तो इसे हम बोलेंगे sp2 hybridised, और S अगर तीनों के साथ मिक्सिंग किया तो उसे हम बोलेंगे sp3 hybridised. Simple. तो हाइब्रिडाइजेशन बेसिकली तीन तरीके के हो सकते हैं, sp, sp2, sp3। अब अगर sp2 है तो दूसरे एक ऑर्बिटल का क्या होता है, वो खाली रह जाता है ना, अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाता है, राइट। तो यही कुछ होता है यहाँ पे, ठीक है। आप तो कह दोगे यहाँ पे कि ये एक sp hybrid orbital हो गया, ये हो गया, और ऑब्वियसली इनके बीच में एंगल कितना होता है, 120 डिग्री, प्लेनर होता है ना। अब ये एक और है, अब ये दूसरे एक कार्बन के सिमिलर sp2 hybrid orbital के साथ, ठीक है, sp2 hybrid orbital के साथ क्या करेगा, हेड ऑन ओवरलैप करेगा, सामने से एकदम सुंदर सा ओवरलैप करेगा, अच्छा सा ओवरलैप, इफेक्टिव ओवरलैप होगा। इसकी वजह से क्या होगा कि जो बॉन्ड बनेगा वो बड़ा स्ट्रांग बनेगा, और इस ऐसे ही स्ट्रांग बॉन्ड को हम क्या कहते हैं, सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। अब मैं दूसरा कार्बन को भी इसी तरीके से बना देता हूं जल्दी जल्दी, ठीक है। ये हो गया, एक तो बचा हुआ है ना अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल, ये अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल इस तरीके से होगा, और पी ऑर्बिटल हमें पता है डंबल शेप्ड होता है, ठीक है। चलिए ये आपको दिख गया, यहां तो head on overlap, strong overlap हो गया, लेकिन आपके पी ऑर्बिटल्स जो कि दूर दूर है और ऑब्वियसली दोनों एकदम ऐसे परपेंडिकुलर है, तो इन परपेंडिकुलर को आप पास कैसे लाओगे? तो ऑब्वियसली इनका जो ओवरलैप होगा हेड ऑन तो नहीं हो रहा है, साइड वाइज ओवरलैप होगा थोड़ा थोड़ा, तो ये साइड वाइज ओवरलैप है और ये जनरली वीक है। तो ये जो वीक टाइप का इंटरेक्शन बन रहा है, वीक टाइप का बॉन्ड बन रहा है, इसे हम बोलते हैं पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड एक हो सकता है, पाई बॉन्ड दूसरा भी हो सकता है। एक और ऐसा अगर अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल रह गया in case of sp hybridization, तो ऐसा एक और अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल एक और पाई बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। तो मैक्सिमम दो पाई बॉन्ड बन सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड एक ही बन सकता है, क्योंकि हेड ऑन ओवरलैप करने वाला ऑर्बिटल आपके पास एक ही होगा, ठीक है। ये तो हम बेसिक कॉन्सेप्ट एकदम डिटेल में जाके पढ़ लिए। अब पाई बॉन्ड कॉन्जुगेशन में होना चाहिए, सिर्फ पाई बॉन्ड होने से नहीं चलेगा, pi bond should be in conjugation. जैसे आप इस तरीके से देख लिए, यहां हम क्या बोलेंगे, कॉन्जुगेशन है, है ना, क्योंकि double bond, single bond, double bond, ऐसे चीजों को बोलते हैं कॉन्जुगेटेड। लेकिन अरे यार ये तो क्या कह सकते हैं, ये साइक्लिक तो नहीं है, तो इसे हम कंसीडर नहीं कर सकते एरोमेटिसिटी के लिए। क्या अब हम साइक्लोहेक्सेन को कंसीडर कर सकते हैं? इसमें तो पाई बॉन्ड ही नहीं है। चलिए एक और अच्छे कंपाउंड को लेके आते हैं जो हमारा फेवरेट कंपाउंड है, जिसके थ्रू हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझेंगे, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं ये एरोमेटिक है, हम जानते हैं ये एरोमेटिक है, तो इसके बेसिस पे हम वैलिडेट करेंगे, बाद में दूसरे कंपाउंड्स को लेंगे और उसमें पता करेंगे कि देखो एरोमेटिक है या नहीं, ठीक है। देखिए ये है आपका बेंजीन, मैं पहले ही कह देता हूं ये एरोमेटिक है। अब <clears throat> क्या ये साइक्लिक है? यस, ये साइक्लिक है। दूसरा कि इसमें क्या कॉन्जुगेटेड पाई बॉन्ड्स हैं? तो हां देखिए पाई बॉन्ड्स कॉन्जुगेशन में है। पहले ये एक double bond, single bond, double bond दिख रहा है आपको, ये आपका double bond, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond हो गया। कॉन्जुगेटेड पाई बॉन्ड्स यहां पे मौजूद हैं। तो चलिए पहला क्राइटेरिया ये सक्सेसफुली पार किया। अगर मैं एक और आपको एग्जांपल दूं, क्या ये कंपाउंड है आपका, इसे हम कंसिडर कर सकते हैं? ध्यान से देखिए, साइक्लिक भी है, कॉन्जुगेशन भी है, लेकिन पूरे कंपाउंड में कॉन्जुगेशन नहीं है। तो हमें क्लियरली ये बताना पड़ेगा कि भाई देखो कॉन्जुगेशन सिर्फ होने से नहीं होगा, कंप्लीट कॉन्जुगेशन होना चाहिए, तो इसे हम डिस्क्वालीफाई कर देंगे, ठीक है। तो this has complete conjugation and therefore cyclic भी है, कंप्लीट कॉन्जुगेशन है, इसे हम कंसिडर कर लेंगे एरोमेटिसिटी के लिए, ठीक है। अब आगे देखेंगे कि हाइब्रिडाइजेशन क्या है एटम्स का रिंग में। मैंने ये हाइब्रिडाइजेशन वाला पार्ट आपको पहले ही बता दिया कि हाइब्रिडाइजेशन यहां पे sp2 होना चाहिए, क्योंकि मोर और लेस हम डबल बॉन्डेड कंपाउंड्स को ही लेते हैं, कंसिडर करते हैं, ठीक है, रेयरली ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, आपको दिखेगा नहीं जनरली। तो sp2 hybridised sp2 hybridised होना बहुत जरूरी है, और अगर sp2 hybridised है तो मैंने बोल दिया कि एक p orbital आपका अनहाइब्रिडाइज्ड बचा रहेगा, सही है। तो एक p unhybridised होना चाहिए। अगर मैं बेंजीन का एग्जांपल फिर से लूं तो बेंजीन में क्या है? बेंजीन में आपके पास अनहाइब्रिडाइज्ड p orbitals हैं, और अनहाइब्रिडाइज्ड p orbitals में क्या हो रहा है? पाई बॉन्ड बन रहा है, ठीक है। <clears throat> तो ये आपको पता चल गया कि there should be presence of unhybridised p orbital. हम देखेंगे एक ऑर्बिटल पिक्चर बाद में देखेंगे बेंजीन का, ठीक है। अगला क्राइटेरिया है कि ये जो कंपाउंड है ये प्लेनर होना चाहिए, ठीक है। प्लेनर होने का मतलब क्या है कि आपके जो एटम्स हैं, आपके atoms should be in a plane. अच्छा, एक और बात, आपको पता है कि हाइब्रिडाइजेशन जब sp2 होता है ना, तो आपका जो ज्योमेट्री होता है वो किस तरीके का होता है? वो होता है क्या? ट्राइगोनल प्लेनर, है ना। मतलब चीजें प्लेन में लाई करती हैं। एंगल्स कितना होता है? 120 डिग्री, हमने सब कुछ देखा अभी, ठीक है। तो ये भी बात है कि प्लेनर तो होना चाहिए, प्लेन में होने चाहिए, ठीक है, सारे एटम्स। प्लेनरिटी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है इफेक्टिव ओवरलैप के लिए। अब अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल जो हैं इन्हें ओवरलैप करना पड़ेगा ताकि एक कंटिन्यूअस रिंग बन जाए पैरेलल ऑर्बिटल्स का, ठीक है। तो ओवरलैप इस तरीके से होना चाहिए अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल्स का। मैं अगर बेंजीन का एग्जांपल ले लेता हूं तो बेंजीन इस तरीके से रहेगा और इसके जो पी ऑर्बिटल्स हैं अनहाइब्रिडाइज्ड, ये इस तरीके से आपके क्या करेंगे, ओवरलैप करते जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ओवरलैप होगा, ये यहां इस तरीके से, यहां इस तरीके से, ठीक है, और फिर ये बॉन्ड्स टूटेंगे और इस तरीके से डीलोकलाइजेशन होगा, ये भी हम देखेंगे, ठीक है। इस वीडियो के लिए यहीं पे हम इसे पॉज करते हैं, अगले वीडियो में चौथा और पांचवा क्राइटेरिया देखेंगे, तो प्लीज अगले वीडियो को मिस मत कीजिएगा। दो वीडियो मिला के हम एरोमेटिसिटी के कॉन्सेप्ट को पहले समझेंगे, फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस पे जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको यहां तक जो भी चीजें हैं डिटेल में समझ में आई होंगी। Please like, share and subscribe to this channel and stay tuned for the next video. Happy learning.